अपने सौतेले भाई bobby deol के खिलाफ esha deol एक शब्द नहीं सुन पाई और उन्होंने लोगों को खरी खोटी सुना दी। दरअसल कुछ लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आते। उन्हें लगा कि bobby deol और ईशा सौतेले भाई बहन हैं तो इनके बीच आग लगाई जाए, लेकिन उन्हें क्या पता था कि इन सौतेले भाई बहन का रिश्ता सगे से भी ज़्यादा मजबूत है। हुआ यूं कि कुछ दिनों पहले ईशा अपने आने वाले प्रोजेक्ट की शूटिंग करते हुए स्पॉट हुई थी। वो शूट करके अपनी वैनिटी वैन में जाने वाली थी कि तभी मीडिया ने उन्हें वहां घेर लिया और उनके फोटो और वीडियो शूट कर लिए। ये वीडियो और फोटो जब सोशल मीडिया पर सामने आए तो कई लोगों ने ईशा के हेयर स्टाइल का मजाक उड़ाया और इसे उनके भाई bobby deol के हेयर स्टाइल से जोड़ दिया। लोगों को लगा कि ईशा इस बात पर चिढ़ जाएंगी, लेकिन ईशा ने इस पर ऐसा जवाब दिया कि ट्रोलर्स के होश ही उड़ गए। ईशा ने एक पोस्ट में लिखा, हाल ही में मैं अपने आने वाले प्रोजेक्ट के लिए मुंबई में एक्शन सीन शूट करते हुए मैं अपनी वैनिटी वैन तक चलकर जा रही थी और इस दौरान गलती से मेरा वीडियो बना लिया गया। कुछ समय बाद मेरा ये वीडियो वायरल हो गया और अपने लुक के लिए मैं ट्रोल होने लगी। मेरे बालों की बात करें तो एक्शन सीन के दौरान वो ख़राब हो गए थे और हाँ, अगर मैं अपने भाई bobby deol की तरह दिखती हूँ तो मैं इस कॉम्प्लीमेंट के लिए शुक्रिया कहना चाहती हूँ। अब esha deol का ये जवाब सुनकर उनका मजाक उड़ाने वाले शर्मिंदा हो गए हैं और ईशा के इस जवाब से पता चल गया है कि वो अपने सौतेले भाइयों से कितना प्यार करती हैं। फिलहाल ईशा के इस जवाब पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।